इस एक्जम्पल में अब हम लोग एक फर्म टैग बनाएंगे फर्म टैग ओपनिंग फर्म टैग क्लोजिंग हमने बनाया नौ अब हम यहां पर फर्म टैग के अंदर फिल्स बनाएंगे सब्सक्राइब अमने का यूजर नेम एंपट टाइप टेक्स्ट नेम यू एनम दन भी और टैग मने लिखा फिर मने लिखा इमेल हमने एंपट टैग बनाय टाइप टेक्स्ट नेम सब्सक्राइब अमने शॉर्ट नेकर एमिल और फिर से बियार टैग हमने लिखा पासवर्ड हमने का पासवर्ड ये टाइप हमें लिखना होगा नेम हमने शब सबस्क्राइब का पी एस डवल्यू नहीं भी और टैक से लाइन टामरेट करने वाले हैं नहीं हमने का फूर्ड सुरी फूर्ड ऑप्शिंस ठीक है और यहां पर फूर्ड ऑप्शिंस में हमने एक पी एर टैग इंसर्ट किया और नहीं हमने का समुसा यहां पर लिखने का कोई स्कोप नहीं है चेक बॉक्स से टिक करो अंटिक करो इसलिए वाल्यू हमने का समुसा नौ तो ऐसे हम तीन फूर्ड ऑप्शिंस प्रवाइट करें समुसा और क्या बनते हैं समुसा हो गया वहा और जलीवी ठीक नौ इसको फूर्ड वैल्यू बस आपका जोइंच करना नेम सीम रहेगा और हमने का वहां नौ ठीक है हमने फूर्ड ऑप्शिंस लेखने के बाद हम नेक्स लिखते हैं सपोस हमने का जेंडर सेलेक्शन है जेंडर सेलेक्शन के लिए हमने यहां पर प्र टाइग इंसर्ट किया ना उसके बाद हमने कहा हमेल और इंप्ट टैप हमने का रेडियो नेम हमने कहा गड़ियो लिखने का मेल ऑसक्लोज कर जेते हैं यहां हमने फियार को ट्रॉस किया ना हम लोग यहीं जेंडर आख फिमेल के लिए बेधिंपर इंप्टेंग लिखनें रिडियो जिन वैल्यू हम लिखेंगे एफ ना उसके बाद यहां पर में ड्रॉपड़न बनातो हमने का सिलेक्ट नाम का हमारे पास टाइग है सिलेक्ट इसको हम नहीं में अट्रिव्यूट असाइन कर देते हैं सब्सक्राइग हमने का सिटी सिटीज नौ हम सिलेक्ट टाइग क्लोस करेंगे और सिलेक्ट टाइग के अंदर हमने आप्शिन टाइग बनाए हुआ है ठेक आप्शिन टाइग हमने क्लोस किया और हमने कहां जबल पुर नौ राइपर कांपर और ये वल पर राइपर कांपर और कोई पर होगा नौ पर दाशिट तो इस तरह से मने कुछ नंबर ओप्शिन को यहां पर लिखा हुआ है अब आपको तो मॉल्म है कि अब लोग और और टेग करते हैं डिफिन टाइक सम्यूस कर सकते हैं मैंने कहा टेक्स्ट एडिया ये एक और ट्रै करते हैं लोग टेक्स्ट एडियो ओपनिंग जोजिग नौ इसमें आपको नेम कंपर से लेकना है हमने का मैस जी नौ यह हो गय लिए नौ इसमें हम लोग इंपूट बटन भी बना सकते हैं अगर आप वोलिंगे तो हमने कहा इंपूट टाइप हमने कहा सब्मेट और वैल्यू तमने कह से सब्सी हमने लेबल लगना है यहां पसलेक्ट टैग के बाद एक पीर टैग इंसर्ट करते हैं और समिलरली हम टे अज़े हमारा पूरा पीच इसमें एक्षिन लिग देते हैं हमने का एक्षिन शॉरी एक्षिन हमने कहा एपूट एट्यूमिल फॉर्म बन के डेडी हो गया इसके सारे फीट्स टिफिर्ट टैप्स के फीड्स हमने क्रीट की हुए नाव बटन भी बना हुगा है नाव अभ हमने कहा js folder के अंदर एक a14 js file create करो और इसे हमारे html page के साथ लिंक कर दो तो body tag का जो आखरी closing tag कि वहां हमने script tag को insert किया हमने यहां पर src में लिखा कि एक js folder जहां पर a14 नाम का js file इसको हमने लिंक कर दिया हमारे a14 HTML के साथ अब हम इस a14 के अंदर code लिखेंगे मैंने कहा where और हमने कहा elements ठीक है और यहां पर हमने कहा document सबसे पहले तो मैं एक variable बनाता हूँ forms ठीक है तो ऐसा लिख देते हैं हम लोग शॉट में frms ठीक है कि वह element selector है इसको बहुत carefully use करना होगा हमने कहा forms तो जितने भी number of forms आपके page में हैं वह सारे आपको return होंगे पर हमारे page a14 में तो किमले की form है ठीक है तो आपको लेकिन collection मिलेगा forms बोलाए तो collection ही मिलेगा और यह हमारे पास element selector है form नहीं लिखना है forms लिखना है याल रखो हमने कहा alert और हमने कहा इस FRMS नाम की variable को हम alert करते हैं और देखते हैं कि कौन सा collection print होता है यहाँ पर आएंगे हमने कहा 14 example तो 14 example यह रहा enterprise किया तो आप देख सकते है form HTML collection मिला आपको तो जो forms हम मिल गए तो उन forms का हम length देखेंगे तो यह क्या बताएगा one क्योंकि हमारे पेज में तो एक ही form है तो इस collection में किवल एक ही form object रखा हुआ है ऐसा मुझे आपको बताना है refresh one आप देख सकते हैं अगर आपने इसा multiple form tags बना दिया आपने देखा होगा Facebook में उपर login और नीचे sign up page होता है registration page होता है तो वहाँ पर number of forms है ऐसा हम लोग application में देखते हैं यहां पर मैं एक बार बना के दिखाता हूँ मैंने form tag opening लिखा और इसका closing form tag हमने बनाया और that's it और इसके बाद इसी page को मैं refresh करता हूँ हमने refresh किया यहां पर length आगया 2 ठीक है और यहां पर मैंने का एक और form बनाओ तो यह just demonstration purpose के form बनाया है आप देख सकते 3 आ गया ठीक तो यहां पर आपने देखा इस तरह से हम लोग इसको handle किया हूँ है now अभी सबसे पहले तो page page में थोड़ा सा zoom करता हूँ और now हम लोगों को हमने alert में देखा तो सबसे पहले तो हम लोग ने alert में print किया कि form object जो है उसको हम print करेंगे यह जान उसके बाद हमने length के बारे में लिखा length मालूम किया now अब हम लोग यहां पर जो हमार पास form object है frms नाम के तो हमारा array है collection है collection का index 0 हम एक्सेस करेंगे तो हमें क्या मिलेगा first form मिलेगा तो मैंने एक variable बनाया form तो हमने कहा वो जो collection हमें मिला है collection object उसका जो index 0 है उस element को हमें process करना है हमने form variable में उसको hold किया क्यों है single form है ठीक है now अब यहां पर एक सबसे interesting बात आपको मैं बताता हूँ हूँ है alert में आप जाओ और आपने यह जो form object इसको पहले print करते हैं ठीक तो हमने का refresh तो क्या print हुए HTML form element तो मैंने exactly आपको बताया कि जो हमारा FRMS है वो क्या है collection इसको मैंने alert किया collection है HTML collection और उसका एक record रोडिट किया तो क्या मिलेगा वो HTML forms का collection है तो इसमें हर एक record index 01 पर एक form object होगा तो हमने इसमें से index 0 वाले form को एक variable में hold किया जान बच किस variable का नाम भी form लिखा और जो हमने इससे print किया तो आपने experience किया कि क्या print हुआ HTML form element ठीक है मैं इसको refresh करता हूँ HTML form element वो क्या है एक object है object हमें मिल गया now इसे मैं comment कर देता हूँ और अब मैं मैं बोलता हूँ form dot length form dot length तो frms dot length मतलब कि उस collection में कितने number of forms है उनका count लिए form dot length उस form का length किया होता है उस form का length मतलब होता है कि इसमें कितने fields है ठीक है तो one two three इस तरह से मैं count करना है ठीक है तो मैंने जो जावा स्क्रिप्ट code लिखा हूँ सध्यान से लिखा हूँ form object वो single form जो हमने access किया HTML form element उसका length हम यहां पर print करने वाले हैं तो मैं इसको refresh करता हूँ कितना आया 11 11 कैसे user name 1 email 2 password 3 then 4 checkbox 5 जो लिए भी वहला हां और seven उसके बाद जेंडर मैंने ब्यार टैक्नी इंसर्ट किया यह एक लाइन नीच आना चाहिए था कोई बात नहीं तो यह radio button जो है हमने लिखा हूँ है समोसा के बाद एक checkbox है तो उपर से count किया one two three checkbox is three हो गया six gender में दो हो गया eight drop down हो गया nine message box हो गया 10 और बटन हो गया 11 total 11 elements यहां पर हमारे पास है ठीक है तो इसको बैटर रीडिबिलिटी पॉइंट इफ्यूज से मैं यहां पर मल्टिपल बी आर टैक्स इंसर्ट कर देता हूं ए और सॉरी भी आर टैक फिरसे इंसर्ट कर देता है जिससे कि यह जादा रीडिबल हो जाएगा इंट इस पेज को मैं वापस रण करके दिखाता हूं और रिफ्रेश करेंगे हम लोग एक बर वापस 11 elements तो वन यूजर नेम तो जूम आउट करता हूं मैं यूजर नेम वन इमेल टू पासपर्ट त्री त्री चेक बाक्से से टोटल सिक्स हो गया यह टू और रडिवन एड़ कर इसको पर length call किया तो आपको क्या मिलेगा तो उसमें जितने भी number of fields है उन सभी का count आपको मिलेगा यहां आप हम लोग एक for loop run करेंगे और इसके through इसको और समझने की कुश्च करेंगे तो एक-एक element print होगा i is equals to 0 and i is less than form dot length form हमारे जिस्ट variable है जिसमें form object को हैनल कर रहे है और आई प्लस प्लस और हमने का alert उपर के सभी alerts बन रखना है वहाँ सरे alerts आपको confuse कर देंगे मैंने का यह जो हमारा form नाम का object है उसका आयत record करो अब देखो मैं इस form object को कैसे रीड कर रहे हैं इंडेक्स वाइस उनिका length ही इतना है तो उसका form का आयत record रीड करो और बताओ क्या यह valid syntax है चेक करेंगे देखो html input element तो उस form का एक-एक record हम रीड कर पा रहे है तो form object है के समान है ठीक है क्योंकि उसका एक-एक element हो हम एकसेस कर पा रहे है html input element ओके फिर से input element email हो किया नौ password नौ उसके बाद चेक बॉक्स है one two three input type check box उसके बाद radio button आया one two अब इसके बाद में बोलूंगा next है select tag तो इसे click करते है html select element ठीक है उसके बाद text area है click करेंगे html text area element उसके बाद button है हमारा input type input element instrument input element तो इस तरह से हमने सारे elements की उपर iterate किया और मैंने आपको दिखाया अब यहां पर एक और बहुत इंट्रेस्टिंग बात है तो उसके बारे में बात करेंगे मैं इसको कमेंट कर दता हूं multilane comment से तो इस वीडियो को ध्यान में रखकर आप आप इसे run करके देख सकते हैं now मैं आपको बहुत इंट्रेस्टिंग बात यहां पर बताने वाला हूं और यहां पर आप देखो मैं एक variable बनाता हूं हमने का where elements elements ठीक है और हमने यहां लेका form जो हमार object variable है जिसमें form object को handle किया हमने का form.elements ठीक है form.elements और मैंने कहा alert और यह जो elements है जो हमने variable बनाए है उसको हम just alert करने बाले है उपर के सारे alert बन रखना है जिससे कि exactly हम जैसे try करें वो देख पा रहे है HTML form controls collection तो देखो जो अपने कहा form single form object को अपने access कि है .elements बोला तो उससे क्या मिल रहा है एक collection मिल रहा है HTML form controls collection form controls मतलब यह जो आपके input fields है इनका collection तो यह जो सारे fields है जिनको हमने अभी बहुत simple तरह से access किया था उसका एक और तरीका same वही अप्रोच वही काम करने के दूसरा तरीका हम देख पा रहे हैं तो जो elements से इसके उपर हम लोग iterate कर सकते हैं तो मैंने नीचे फिरसे एक follow बनाया यहां पर एक और follow बनाते हैं यह हमने follow create किया हमने हाने का i is equals to zero and i is less than हमने का यह जो elements नाम का हमारा variable है जो कि एक तरह का form html form control collection नाम का object है तो इसका जो length है उतनी बार run करेंगे i++ और हमने का alert कभी भी कुछ बात नहीं समझ में है तो आप उस element को print करके देखो क्या print हो रहा है इसको judge करो हमने कहा जो elements है उसका आयत record read करो ठीक है तो यह मैं run करता हूं और दुबारह वही सब elements print होंगे html input fields तो इसके बाद email then उसके बाद password field html input field उसके बाद checkboxes 1 2 3 उसके बाद ready buttons 1 2 उसके बाद select tag देखो select tag आया उसके बाद text area then उसके बाद button आया हमारे input field आया ठीक है that's it done तो हमने देखा कि दो तरह से हम ऐसा कर सकते हैं right तो इस video में इतना ही पर इसके आगे हम लोग और पी examples देखेंगे